हेलो दोस्तों, Online Study Point में आपका स्वागत है। और आज का जो RRB NTPC exam था 5 जनवरी की फर्स्ट शिफ्ट का एनालिसिस हम करने वाले हैं, जिसमें सारे के सारे जीके जीएस करंट अफेयर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो यहाँ देखने वाले हैं। सो वीडियो आने वाले शिफ्ट के एग्ज़ाम के लिए और आने वाले डेज़ में जिन किसी भी स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। सो प्लीज़ गाइज, अगर आप चाहते हैं कि आपको डेली बेसिस पर एनालिसिस मिले तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अनअकैडमी के बारे में मैं आपको देना चाहूँगी। चार जनवरी से कई सारे बैचेस जो हैं स्टार्ट किए गए हैं, ठीक है। जो बेस्ट एजुकेटर्स हैं सच एज अभिनय Abhinay Sharma, ठीक है, प्रतियोगिता मैम, रानी सिंह, वरुण अवस्थी सर, सारे बेस्ट एजुकेटर्स के साथ चार जनवरी से Intensive Batch SSC CGL के लिए स्टार्ट किया गया है, जिसमें फुल सिलेबस कवरेज मिलेगा आपको, PDF study material, weekly quiz, mock test. इसके अलावा Brahmastra Batch जो है शुरू किया गया है CET for all government exam, ठीक है ना, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए, जो कि चार जनवरी से शुरू हो गया है। इसके अलावा Exam Cracker जो बैच है for SSC CHSL twenty twenty one, ठीक है ना, इसमें भी आपको पूरा syllabus coverage, study material, weekly quizzes, mock test, IB exam के लिए भी बैच जो है सेकेंड जनवरी से स्टार्ट हो चुका है। सो, सारे ही जो हैं स्ट्रॉन्ग सिलेक्शन बैचेस, आप जो भी जिस किसी भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, अनअकैडमी का ऐप जो है डाउनलोड करना है, ओके। और हमारा जो Referral Code है Online Study Point, उसको अप्लाई करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, जिससे आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा, ओके। सो मिस मत कीजिए, प्राइस हाइक हो गया है अनअकैडमी का, सो जल्दी से जाके एनरोल कीजिए, ओके। पहला क्वेश्चन देखेंगे, इथरनेट से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो इथरनेट क्या होता है? तो इथरनेट लोकल एरिया जो नेटवर्क होता है, लैन हम जिसको बोलते हैं, उसको तैयार करने के लिए एक प्रोटोकॉल होता है, ओके। नेक्स्ट देखेंगे हम पोचमपाद परियोजना कहाँ स्थित है। तो पोचमपाद परियोजना जो है भारत के कर्नाटका राज्य में है, ठीक है। भारत की एक प्रमुख नदी घाटी परियोजना है और यह परियोजना गोदावरी नदी में स्थित है, जो कि कहाँ पर है, कर्नाटक स्टेट में सिचुएटेड है, ओके। सीएसएस का फुल फॉर्म पूछा गया था। सो, मैंने ऐसा सोचा है कि सारे जितनी भी इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है उसके रिलेटेड मैं आपको एक वीडियो जो है बना दूँ। अगर लोग आप लोग चाहते हैं कि जल्दी ही जल्दी वो वीडियो आए तो सब लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा। सारे इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स जो है हम एक ही वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, ओके। सो सीएसएस का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है cascading style sheets, okay guys. Poona समझौता हम बात करें, जो पूना पैक्ट है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पूना पैक्ट। तो इसके बारे में हम बात करें कि कब साइन किया गया था पूना पैक्ट, तो ये जो है 24 सितंबर 1932 को यरवड़ा सेंट्रल जेल जो कि पूना में है उसमें साइन हुआ था between the Mahatma Gandhi and B R Ambedkar.
शेड्स ऑफ सैफरन पुस्तक के लेखक कौन है? तो शेड्स ऑफ सैफरन पुस्तक के लेखक हैं सबा नकवी, ठीक है। पूछा गया है नृत्य दिवस, तो जो इंटरनेशनल डांस डे है, दैट्स अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है जो कब मनाया जाता है? 29 अप्रैल को, ठीक है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखेंगे, गोवा में जो है किस पार्टी की सरकार है, ठीक है। गोवा जो हमारा स्टेट है, छोटा सा स्टेट है, सो वहाँ के जो सीएम है ना, क्या नाम है उनका? प्रमोद सावंत, जो कि अभी एग्जाम में थोड़े दिन पहले पूछे भी गए थे। तो हम देख सकते हैं एक पर्टिकुलर पॉइंट को ही ये लोग टारगेट कर रहे हैं। सो गोवा के जो सीएम हैं ही belongs to the Bharatiya Janata Party, ठीक है। तो वहाँ पे किस गवर्नमेंट की आ, हम बात करें पार्टी, किस पार्टी की गवर्नमेंट है, तो ये है भारतीय जनता पार्टी की, ठीक है। गोवा की कैपिटल क्या है? पणजी है, जो कि मांडवी नदी के किनारे पर सिचुएटेड, और जो भगत सिंह कोश्यारी हैं जो कि गोवा और महाराष्ट्र दोनों के ही गवर्नर हैं। नेक्स्ट TRAI का फुल फॉर्म, ट्राई का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो आंसर है इसका telecom regulatory authority of India, जिसको स्टैब्लिश किया गया था उन्नीस सौ संतानवे में, 1997 में। और करंट जो हेड है इसके, जो मुख्य हैं, जो चेयरपर्सन हैं, वो कौन है? पीडी वाघेला हैं, ठीक है। इनसे पहले जो थे वो राम सेवक शर्मा थे। नेक्स्ट हम देखेंगे बृहदेश्वर मंदिर के बारे में पूछा गया, बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो बृहदेश्वर जो मंदिर है तम तंजौर, तंजौर कहाँ पर है? तो तमिलनाडु में ये स्थित है। इसका निर्माण राजराज चोल प्रथम के द्वारा करवाया गया था, जो चोल एम्परर थे उनके द्वारा। हम बात करें 1003 से 1010 एडी के बीच में, ठीक है ना। इसके अलावा ये जो है यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट हम देखेंगे लीफो की फुल फॉर्म पूछी गई, तो लीफो की फुल फॉर्म क्या है? लास्ट इन फर्स्ट आउट। क्या है फुल फॉर्म लीफो की? Last in first out. Next देखेंगे खिलाफत आंदोलन का किसके द्वारा नेतृत्व किया गया, तो खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर 1924, बेसिकली 1922 में ही ये कोलैप्स हो जाता है। इसका जो नेतृत्व तीन लोगों को नाम आपको याद रखना है, शौकत अली, मौलाना मोहम्मद अली जौहर और हकीम अजमल खान, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे 12 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो जो मैं बात करूँ स्वामी विवेकानंद जी का बर्थ डे होता है इस दिन, ठीक है ना। उनके जन्म दिवस पर क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस, ठीक है, नेशनल यूथ डे जो है मनाया जाता है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेंगे, यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? तो United Nations Children's Emergency Fund का जो मुख्यालय है वो सिचुएटेड है न्यूयॉर्क में। इसकी स्थापना 11 दिसंबर 1946 को की गई थी। हेनरिटा एच फॉर जो है करंट इसकी चीफ हैं, ठीक है ना। और ऐसे ही कई सारे जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, सच एज मैं बात करूँ यूनिसेफ हो गया, यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में है, यूएनओ का न्यूयॉर्क में है, ठीक है ना। वर्ल्ड बैंक एंड आईएमएफ ये भी न्यूयॉर्क में है, तो ये सारे आपको याद रखने हैं, ठीक है। सॉरी, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ जो है वो कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में है, ठीक है।
भाषा के आधार पर स्वतंत्र भारत में सबसे पहले किस राज्य का गठन हुआ था? तो भाषा के आधार पर स्वतंत्र भारत में सबसे पहले आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। और आंध्र प्रदेश से और हम क्या याद रख सकते हैं, पहला ऐसा स्टेट जिसकी तीन कैपिटल है, Amaravati, Visakhapatnam and Kurnool. Y S Jagan Mohan Reddy जो है यहाँ के गवर्नर हैं, ठीक है, सॉरी क्या है, मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी। और आपने देखा होगा अभी जो एग्ज़ाम चल रहा है ना एनटीपीसी का, काफ़ी सारे मुख्यमंत्री और गवर्नर से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट है कि हर एक स्टेट की कैपिटल, मुख्यमंत्री और गवर्नर आप अच्छे से याद करके जाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, देना बैंक और विजया बैंक का विलय किस बैंक में हुआ? ये क्वेश्चन रिपीटेड है। तो देना बैंक और विजया बैंक को मर्ज कर दिया गया है in the Bank of Baroda. Next देखेंगे, दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? तो दूसरा जो गोलमेज सम्मेलन है 1931 में हुआ था। जो गांधी इरविन पैक्ट होता है ना मार्च 1931 में, उसके बाद ही महात्मा गांधी के द्वारा दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया जाता है, ठीक है, कांग्रेस के साथ। ला लीगा के ब्रांड एम्बेसडर, ये मैंने आपको कराया हुआ है क्वेश्चन। सो ला लीगा के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो रोहित शर्मा हैं। ला लीगा क्या है? स्पेनिश फुटबॉल क्लब है, ठीक है ना। सारे ब्रांड एम्बेसडर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के आठवें प्रमुख कौन थे? तो देखिए कंफ्यूज नहीं होना है, अभी जो है वो कौन से हैं, नौवें हैं। तो प्रमुख के नाम के साथ साथ आपको उनका जो है नंबर भी याद रखना है कि कौन से नंबर के हैं। तो संयुक्त राष्ट्र संघ के आठवें प्रमुख थे बंकी मून, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, और अभी जो करंट है ना, जो नौवें हैं वो कौन है? एंटोनियो गुटेरस हैं। पेप्सिन का स्राव किसके द्वारा किया जाता है? पेप्सिन का जो स्राव है, पेप्सिन एक एंजाइम है, ठीक है ना, इसका स्राव सीक्रेशन जो है स्टोमक यानी कि अमाशय के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे सी ए ए, ठीक है ना, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा ये, काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ इसके अगेंस्ट। तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो कि 11 दिसंबर 2019 को पार्लियामेंट के द्वारा पास किया गया था। फोर्ट विलियम जो है इसका निर्माण अंग्रेजों के द्वारा कहाँ करवाया गया था? तो ये करवाया गया था कोलकाता में। So guys, railway NTPC group D and SSC के लिए special yearly current affair PDF जो है लॉन्च कर दी गई है, जिसमें जनवरी टू दिसंबर का पूरा करंट अफेयर आपको मिल जाएगा विद द डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, ठीक है ना। जिसमें 50% ऑफ है, सिर्फ और सिर्फ 49 रुपीज़ में आपको अवेलेबल करवाई जा रही है। आने वाले सभी एग्जाम्स में आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगी। सो देर मत कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी से जाके परचेज़ कीजिए। साथ ही साथ एनटीपीसी एग्ज़ाम अभी तो आपका मार्च तक चलने वाला है, इसके लिए हम लोगों ने एक जो है स्पेशल ई बुक जो है लॉन्च की है, जिसमें 5000 स्टैटिक जीके के क्वेश्चन हैं, 1000 करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं और 1500 प्लस जो है साइंस के क्वेश्चन हैं। तो अगर आप डेली मेरा एनालिसिस देख रहे हैं और जो लोग भी इस पीडीएफ को परचेस करेंगे वो देखेंगे कि एनटीपीसी में पूछे जाने वाले 90% क्वेश्चंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। सो जो लोग भी अपनी प्रिपरेशन अभी भी अगर शुरू करते हैं आप सिर्फ इस पीडीएफ के साथ, तो ये आपको बहुत हेल्प करने वाली है। सिर्फ और सिर्फ 49 रुपीज़ में ये आपको मिल रही है। तो देर मत कीजिए, जल्दी से जाके इसको परचेस कीजिए।
नेक्स्ट देखेंगे ढोला सादिया ब्रिज पूछा गया, तो ढोला सादिया ब्रिज का जो नया नाम है दैट इज़ भूपेन हजारिका सेतु, जो कि असम और अरुणाचल प्रदेश को जोड़ता है, ठीक है ना। न्यूटन का पहला नियम, तो न्यूटन के पहले नियम को क्या बोला जाता है, तो ये है जड़त्व का नियम, द लॉ ऑफ इनर्शिया, ठीक है ना। मतलब क्या होता है, एक कोई भी बॉडी है वो तब तक रेस्ट में रहेगी या तब तक मोशन में रहेगी जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं होगा। नेक्स्ट देखेंगे आईएमएफ के कितने सदस्य। देखिए ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, क्यों है कि पहले आईएमएफ के 189 क्वेश्चन 189 जो है मेंबर थे, लेकिन हाल ही में जो कंट्री है एंडोरा वो इसमें जो है ऐड हुई है एज अ मेंबर। इस वजह से अब कितने हो गए हैं टोटल मेंबर, 190 हो गए हैं। आईएमएफ की स्थापना 1944 में वॉशिंगटन डीसी में हुई थी और हेडक्वार्टर भी इसका वॉशिंगटन डीसी में ही है। UNSC United Nation Security Council के स्थायी सदस्य कौन कौन से हैं, तो पांच स्थायी सदस्य होते हैं, ठीक है। कौन से हैं, China, France, Russia, UK and USA. 1945 में इसकी स्थापना हुई, हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में, और जो टोटल मेंबर हैं वो कितने हैं, 15 होते हैं। मतलब हर जो है इसका इलेक्शन होता रहता है। साहित्य का पहला नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था, 1901 में जो पहला Nobel prize in the field of literature ये दिया गया था सुली प्रोदोम को। और हम बात करें ऐसे पहले भारतीय जिनको हम बात करें नोबेल प्राइज़ दिया गया था या साहित्य का नोबेल प्राइज़ दिया गया था, तो रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में इनकी जो रचना थी गीतांजलि उसके लिए, ठीक है। राउरकेला प्लांट कब स्थापित किया गया, तो राउरकेला प्लांट जो है 1955 में स्थापित किया गया था। न्यूरॉन का कौन सा भाग ऊर्जा का अधिग्रहण करता है, कौन सा पार्ट है न्यूरॉन का जो क्या करता है, एनर्जी स्टोर करता है, एक्वायर करता है, तो ये होता है डेंड्राइट्स, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे जो अजंता की गुफाएं हैं उनको यूनेस्को ने कब विश्व धरोहर में शामिल किया था, तो उन्नीस सौ तिरासी में किया था, ठीक है ना। एलोरा अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में हैं, जो एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है बुद्धिस्ट स्कल्पचर का। यहाँ पर हमें काफ़ी सारी जो है रॉक पेंटिंग्स मिल जाती हैं रिगार्डिंग दी बुद्धिज़्म, ठीक है। सो गाइस ये जो थी हमारी आज की वीडियो थी, आई होप वीडियो आपको पसंद आया हो। प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें एंड शेयर करें। एंड फॉर डेली अपडेट्स आप हमें फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, सबकी लिंक यहाँ पर दी गई है। और डेली पीडीएफ नोट्स के लिए ये आप लिंक्स देख सकते हैं, हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। और जो अदर चैनल है such as the my exam, जो कि स्पेशली आपकी एनटीपीसी प्रिपरेशन के लिए बनाया गया है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। डेली टॉपिक वाइज आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ वहाँ पर मिल जाएंगी। Thank you.